लाइट भी जला सकते हैं यहां पर टीप रहा है और यह देखो इसमूद काम कर रहा है तुराँ है गाइस तो हमने अपने पुराने फोन को बना दिया अपने रूम का CCTV कैमरा है आप देख सकते हो यह मेरा कैमरा लगा हुआ है किसी को खायर पता चलेगा मैं ऐसे यह कपड़े उपड़े डग दूँगा किसी कुछ नहीं पता चलेगा और यह रिकॉर्डिंग करके पूरा भेज रहा है लाइफ मेरे इस फोन में आप देख सकते हो एक बार जूम करके मैं मैं जाना जानगा यह में बढ़ता गयाओ सारा चीजे तो यह जो है उस कैमरे से रिकारसे दूज हो रही है और इस even काफी सारा चीज़े कंट्रोल कर सकता हूँ यहां तक कि मैं इसकी लाइट्स के कंट्रोल कर सकता हूँ इस मोबाईल में कहीं दूर हूँ और यह कैमरा में recording करके इस फोन में भेज रहा है और मैं इसमें कुछ बोलूँगा न तो इस मोबाईल से आवा जाएगा इस mobile के lights जला सकता हूँ सब कुछ मैं life proof आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसको कैसे अपने mobile में install करते हैं इसको online कैसे recording होती है इसको कैसे control करते हैं सब कुछ बताऊंगा उसे पहले आप देख लो ये मेरा hidden camera कैसा काम करता है एक वर देख लो आप लो जाच लो फिर वीडियो को आगे बढ़ो चेनल करने सब्सक्राइब तो है गाइस देख सकते हो अभी हमारे पास ये दोनों mobile से और ये realme की है और ये infinix से ये मेरी camera है जिसको मैंने CCTV camera बनाया हुआ है अभी तो आप देख सकते हो ये जो mobile है ये चारतरफ से बंद है देखो ये skin इसकी unlock है ये सारा चीज़े बंद है लेकिन इस phone में ये recording कर रही है देखो मैं जिधर इसको लेके जा रहा हूँ ये सारा चीज़े recording है यहाँ तक कि आप मेरे को खुद को देख सकते हो यहाँ पर मैं किस तरीके से recording कर रहा हूँ और ये इसमें transfer कर रहा है online तो इसको आप भी असानी से कर सकते हो हाला कि यह मैं बता दूँ इस phone से आप बहुत सारा चीज़े control कर सकते हो अब यहाँ पर मैं आपको एक switch के माधियम से दिखाता हूँ यहाँ से आप चाहो तो यह automatic recording से भी कर सकते हो दूसरी चीज़े यह है कि यहाँ से आप चाहो तो यह flare slide भी जला सकते हो देखो यह flare slide मैं चला कर दिखाता हूँ यहाँ से मैं flare slide जला सकता हूँ, off कर सकता हूँ, on कर सकता हूँ camera switch कर सकता हूँ, यह आगे का है तो पीछे camera हो जाएगा देखो अभी यह front camera दिखा रहा है मैं चाहूँ तो इसको फिर से camera को switch कर सकता हूँ बहुत सारा चीज़े alarm में यहाँ पर बजा सकता हूँ, यह alarm पर click करता हूँ तो यहाँ पर alarm क्लिक करूँ और यहाँ से देखो, यह alarm खुद automatic बंजन लगा ठीक और भी सारा चीज़े कर सकते हैं, यहाँ से आप कुछ बोलना चाहें तो talk भी कर सकते हैं अब यहाँ से जो कुछ भी बोलेंगे इस mobile से सुना ही देगा यह सारा चीज़े आप control कर सकते हैं, बढ़ कैसे यह सारा चीज़े मैं आपको बताता हूँ तो आपको एक application download करना पड़ देगा, जो की play store पर असानी से मिल जाएगा देख सकते हो, मैं अपने play store पर हूँ जो आपकी personal mobile है इसमें आप देख सकते हैं, तो दोनों में आप install करके open करिएगा, ठीक तो मैं इसको open यह update मांग रहा है, अपडेट अभी नहीं करेंगे हम तो देख सकते हैं, दोनों mobile में एक सार डाउनोड करेंगे, ठीक आप दोनों mobile में कुछ ऐसा interface आ जाएगा आपको, आप देखना है किस mobile में आपको decide करना है तो मैं क्या करूँगा, मुझे इस mobile में देखना है और इस mobile से recording करना है मतलब इसको CCTV camera बनाना है और इसको display बनाना है मेरा, ठीक तो क्या करना पड़ेगा, जिसमें देखना है, उसका QR code लगेगा, ठीक तो क्या करूँगा, मैं आप Google यहां पर करूँगा, continue with Google पर क्लिक करूँगा उसके पास मेरा email आएगा, कोई भी email पर मैं singing कर दूँगा, ठीक अब उसके पास से क्या करना पड़ेगा, मैं आपको आगे बताता हूँ, जब आप email से login हो जाएंगे, तो आपको camera select करने क्लिए देगा, कि आपको किस चीज़ से camera select करना है, affiliate से, computer से, mobile से, तो हमको mobile पर क्लिक करना है, और simply आपको कुछ ऐसा option आ जाएगा, इसमें हमको दिया होगा, यह देखिए, scan to link, तो यहाँ पर किलिक करके और इसको simply से scan कर लेना है, ठीक है, तो आपको जब scan करेंगे, तो कुछ इस परकार से scan हो जाएगा, मैं इसको scan कर लेता हूँ, हाँ, तो यह कुछ इस परकार से scan हो रहा है, अब देखिए, scan होने का बात कितना बह राइट जला सकते हैं, इसका camera जो है, आगे पीछे कर सकते हैं, हारने बजा सकते हैं, सब कुछ, अल्मोस्ट चीज़े कर सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यह हो गया है, automatic connect हो रहा है, यहाँ पर दिखा रहा है, online और यह बन गया है, हमारा camera, आप देख सकते हैं, मैं इतनी भी बैटरी कितनी चार्ज है सब कुछ यहां पर डिस्पले पर सो होता है मैं आपको यहां से बैक करके एक बर बताता हूं देखिए ओनलाइन दिखा रहा है 43 परसंट बैटरी चार्ज है यहां पर दिखा रहा है 43 चार्ज है सब कुछ बताएगा और कितना percent charge क्या है और यह क्या गरेगा automatic moments को record करेगा जैसे कि यदि इस camera के सामने कोई चेहरा आता है तो automatics recording करतेगा और recording करके आपको यहाँ पे मैं यहाँ पे note bet करता हूँ यहाँ पे थे हम लोग और यह क्या आपको इवेंट में save करतेगा आपको जितना भी recording होगी यहाँ से आप बाद में इसको आसानी से देख सकते हैं यह पी आपकी आपकी रुकौर्डिंग होगी आसानी से देख सकते हैं यहां से control करने के बारे में बता रहे थे तो मैं आपको यहां पर control करने के बारे में इसके बता देता हूं, ठीक, अब यहां पर देख सकते हैं, यह recording हो रही है, मैं इसको back करता हूं, और यह को मैं इधर कर देता हूं, ताकि यह recording होती रहे, अब यहां से देख सकते हैं, यहां से कुछ बोलेंगे तो इस मोबाइल में आवाज आने लएगी ठीक ना यहां पर मेल आउट कर देना है और इसको दबाना है देखिए अब में कुछ पोल रहा हूं तो यह को हो रहा है तो इस तरीके से आप यह काम का कर सकते हैं इसली फिर वहां से एक रिकॉर्डिंग कर सकते है ठीक यदि आप चाहते हैं कि इस मोबाइल का कोई कैमरा मतलब क्या बाते कर रहा है वह सुनना तो यहां से आप सुन भी सकते हैं इसको दबाएंगे तो इसमें इस कैमरा के सामने जो भी मुव्मेंट होगा आराम से आप इसको सुन भी सकते हैं तो यह थोड़े हमारा यहांब हो सकता है यहां पे आप लाइट बुला जा सकते है यहांपे आप जाना सकते है यहां पर आलारम यहांपर कोई लगोगाँ, पर होता है यदि night में कोई recording करना है तो night भी कर सकते हो night vision हो सकते है यहां पर ठीक ना light problem में यहां पर alarm कोई बजाना चाहो तो simply alarm पर क्लिक करो यहां okay करो alarm बजने लगा देते हैं इसको हम बन कर देते हैं अरे बनो जा भाई तो यह सारा चीजे से I hope आप समझ गये होंगा फिर अगले वीडियो में सारा चीजे आपको confirm किलियर कर दो